नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dinesh kumar। एक बार फिर मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम बहुत ही अच्छी जानकारी आपको देने वाले हैं, गुड न्यूज़ देने वाले हैं और कंप्लीट video आप ज़रूर देखिएगा। और बहुत ही सराहनीय कार्य जो है हम आप लोगों को बताने वाले हैं, जो हमारे ही तरह का, हमारे ही डेजिग्नेशन का Lab technician जिस बंदे ने इतना बड़ा कार्य किया है और उसके बारे में बहुत न्यूज़ में भी मैंने अभी पढ़ा है और हमारे ग्रुप जो है उसमें भी शेयर हुआ है। तो इसके बारे में मैं आपको डिटेल में जानकारी दूंगा, क्या है ये घटना है। कई लोगों को पता भी होगा, जिनको नहीं पता है वो कंप्लीट आप समझिएगा video के द्वारा और बहुत कुछ हमें सीखने को भी मिलेगा, इसलिए मैं आप लोगों के साथ ये बातें शेयर कर रहा हूँ। तो चलिए हम इसके बारे में बात कर लेते हैं। और इससे पहले अगर चैनल पर आप पहली बार आए हैं, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन दबा लीजिए और Lab technician से रिलेटेड इसी तरीके से video आपको इस चैनल पर मिलते रहते हैं। तो इसके बारे में मैं सबसे पहले बता दूं तो जो हमारे रेल मंत्री जी हैं पीयूष गोयल जी, उन्होंने भी ट्वीट करके इसके बारे में जानकारी दिया है। अगर आप ट्विटर इस्तेमाल नहीं करते हैं तो आप कर सकते हैं और उसमें बहुत सारी जानकारी अभी आप लोगों को अपडेशन मिलते रहते हैं और मेरे को भी उसमें आप फॉलो कर सकते हैं। तो सबसे पहले चीज़ तो मैं जो ट्वीट आया है उसके बारे में जानकारी दे दूँ आपको। तो पीयूष गोयल जी ने इसमें ट्वीट किया है, not all heroes wear caps, a specially abled man working as a lab technician in railway hospital helped a woman deliver a baby on running train. Indian railway family is always ready to assist passengers in any kind of emergency. तो इसमें जो है एक्चुअली हुआ क्या है, ये घटना जो है Lab technician ने चलती ट्रेन में एक महिला की डिलीवरी करवाई है और रेलवे अस्पताल में दिल्ली में जो है वो Lab technician के पोस्ट पर कार्यरत हैं। Sunil Prajapati उनका नाम है और ये मध्य प्रदेश संपर्क क्रांति में सफ़र कर रहे थे और उसमें जो है महिला को डिलीवरी करवाया और उसके बाद जो है रेल मंत्री ने इसके बारे में जानकारी अपने ट्विटर हैंडल पर दिया है। और दरअसल महिला का प्रसव पीड़ा होने के बाद सुनील ने जो है अपने वरिष्ठ महिला सर्जन से वीडियो कॉल करके जो है उनसे निर्देश लिया और सारी जानकारी लेने के बाद इमरजेंसी की सिचुएशन में जो है उन्होंने ये बहुत ही अहम और महत्वपूर्ण अपना कर्तव्य को जो है निभाया है। तो उसके बारे में हम सभी जो है उनकी सराहना करते हैं और हमारे चैनल के माध्यम से उनको बहुत बहुत धन्यवाद भी देना चाहते हैं इस महत्वपूर्ण योगदान के लिए। और हमारे Lab technician को इतना ज़्यादा गौरवान्वित उन्होंने किया है और हकीकत में हमें भी सुन करके बहुत अच्छा लग रहा है। आप लोगों को भी बताइएगा कमेंट करके आप लोगों को कैसा लग रहा है ये चीज़ें और क्या आपको सीखने को मिल रहा है। बाकी भी हम बाद में बात करेंगे। तो न्यूज़ चैनल पर और उसके अलावा जो है यहाँ पर न्यूज़ पत्रिका पर भी उनके बारे में डिटेल में इसमें वर्णन किया गया है। तो सारा कुछ मैं ज़्यादा कुछ आपको बताने वाला नहीं हूँ। तो इसमें लिखा हुआ है सागर का रहने वाला है, तो भोपाल से डेढ़ सौ किलोमीटर के समथिंग है सागर, और सागर ज़िले के हैं ये। और इसके बारे में ज़्यादा मुझे डिटेल में पता नहीं है। अगर सुनील भाई मेरा video देख रहे हैं तो आ, मेरे से ज़रूर आप कमेंट करके आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं, ताकि मैं आपसे बात कर सकूं और हमारा ये सौभाग्य होगा कि हम आपसे बात कर पाएंगे। तो इतना महत्वपूर्ण का, काम आपने किया है तो बहुत ही अच्छा है ये, और हम सभी लोगों के लिए बहुत बड़ी सीख है ये। चाहे हम किसी भी डेजिग्नेशन के हों, जब इमरजेंसी सिचुएशन आता है समाज सेवा के लिए, तो हमें भी याद है जब हम फॉर्म भर रहे थे एग्ज़ाम के लिए, तो उसमें भी एक उसमें लिखने के लिए ऑप्शन रहता है, आप इस पोस्ट पर क्यों जाना चाहते हैं। तो उसमें हम लोग लिखते हैं कि हम जनता की सेवा करना चाहते हैं और निस्वार्थ सेवा भाव के कारण जो है हम जनता की सेवा करना चाहते हैं। इस पोस्ट के माध्यम से जब हमें जॉब मिलेगा तो हम जनता की सेवा करेंगे। तो ये सारी चीज़ें उसमें जब हम मेंशन करते हैं तो हकीकत में ये चीज़ें हमें करके भी दिखाना है। केवल और केवल पैसा मायने नहीं रखता है कि हमें केवल इसके सैलरी के लिए हम काम नहीं करते हैं। तो हमारा एक पोस्ट जो है ये ऐसा पोस्ट है कि इसमें जितने भी हॉस्पिटल में लोग आते हैं, चाहे कोई भी हो या फिर बाहर हमसे मिलते हैं, तो एक उम्मीद लेकर के हमारे पास आते हैं कि हमें वो ऑलरेडी पेन में होते हैं, दर्द में होते हैं। इसके अलावा वो चाहते हैं कि हमारे पास आकर के उनको कुछ रिलीफ मिले या आराम मिले। तो ये सारी चीज़ें होते हैं। तो इस उद्देश्य को हम अपने ग्राउंड लेवल पर जब दिखाते हैं तो लोगों को जब दिखता है तो हकीकत में वो सराहनीय कार्य होता है। ऐसा नहीं है कि केवल कुछ लोग होते हैं उनका पर्पस केवल जॉब करना और सैलरी के लिए करना ये होता है, बाकी दूसरों के बारे में नहीं सोचते हैं। तो हमारा भी जब ये चैनल स्टार्ट हमने किया था तो हमारा ये मकसद था कि इस चैनल के माध्यम से जितने हमारे भाई बहन हैं जो Lab technician हैं उनको एक मार्गदर्शन मिले, सही गाइड हम कर पाएँ उनको और सही दिशा निर्देश दे सकें हर माध्यम में, कहाँ पर कौन सा मिस्टेक होता है, कौन सी गलती होती है, स्टेप बाय स्टेप कौन कौन से कदम उनको उठानी चाहिए, कहाँ पर मुश्किलें आती हैं। तो ये सारी जानकारी मैं कोशिश करता हूँ आप लोगों को देने का, ताकि आप कहीं ना कहीं मिस्टेक ना करें और अच्छा से अच्छा कार्य करके आगे बढ़ें और सफलता हासिल करें। यही हमारा उद्देश्य होता है। तो हमें हमेशा दूसरों के बारे में सोचना बहुत ज़रूरी है और इतना बड़ा कार्य सुनील भाई ने किया है तो उसके लिए हम सभी अपने लैब टेक्नोलॉजिस्ट चैनल के माध्यम से, परिवार के माध्यम से आप सभी का जो है आभार व्यक्त करते हैं। आपने देश का और अपने समाज का और हमारे जो Lab technician ग्रुप है और जितने भी लोग हमारे साथ जुड़े हुए हैं सबका जो है पूरे भारत देश का आपने और उसके साथ साथ मध्य प्रदेश का, सागर ज़िले का आपने नाम जो है गौरवान्वित किया है, तो उसके लिए हम आभारी हैं आपका। और हम बाकी लोगों से भी आशा करेंगे कि आप जो मेडिकल फील्ड में हैं, चाहे पैरामेडिकल फील्ड में, तो आपको जब भी ऐसा कोई मौका मिलता है तो आप ज़रूर ऐसा कार्य कीजिए ताकि आपका समाज में एक अच्छा संदेश जाए और हमारा जो डेजिग्नेशन है Lab technician का उसका नाम और ऊपर जाए, रोशन हो इसका, ताकि बाकी लोगों तक भी पता चले कि हम जो केवल जॉब करते हैं वो केवल हमारा उसका उद्देश्य पैसा कमाना नहीं है, बाकी समाज का सेवा करना, जब भी मौका मिलता है समाज का और अपने लोगों का, अपने देश के लोगों का सेवा करना होता है। तो यही मुझे मैसेज देना था इस video के माध्यम से। अगर सुनील भाई ये video कहीं ना कहीं देखेंगे तो मुझे आप कमेंट्स ज़रूर कीजिए, बाकी लोग भी कमेंट्स कीजिए, आपको ये मैसेज कैसा लगा, आपको क्या सीखने को मिला, आप लोग हमें ज़रूर बताइएगा। video देखने के लिए thank you so much, और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर भी करें ताकि उनको भी ये खुशखबरी पता चल सके। Thank you so much.